और एक्स मतलब इस element का center of mask का X coordinate यूकर ही है बस तो आप हम एक्सिस निकाल देंगे integration x dm upon integration dm यहां पर dx का limit हागा पहला element यहां पर होगा तुसका x 0 होगा लास्ट element यहां पर होगा उसका x a होगा तो limit होगा जीरो से कि इसको डाल के इंटेग्रेट कर लेना परने परम एथ्री यह रहा बताया मैंने इसको ना तीम अलग अलग डिस यह स्कुरिक माल लेना तो यह एक सीम और वाई सीम का फॉर्मला लगा लेना उससे सेंटर अब मास हा जाएगा पूरे का कि इस पार पर में किसी को और कोई डाउट है नाइस है इस कुशन में मैंने वर्टिकल स्ट्रिप अलिमेंट लिया उस एलिमेंट का एक्स कोडिनेट को एक्समाना और उसके एलिमेंट का जो वाई कोडिनेट होगा वो इसी क्योशन लेगा की एक स्कूर्स तो पर वाला लेंद आ गया नीचे वाला लेंद भी आ गया वही जो हम करते हैं कर एट को हम लोग इंटेग्रेट करके भी कर सकते हैं और वो कैविटी वाले समसे भी कर सकते हैं मैं कैविटी से बता देता हूं यहां पर यहां पर यह तरह से कैविटी है तो इसको एक सक्समाल लेते हैं इसको आएक सिस्माल लेते हैं कि इसका डियास आरवन है इसका डियास हाट हो है तो यसी एम का फॉम्ला लगाएंगे यहां पर वनका मतलब पूरा अबजेक्ट पूरा अबजेक्ट का एरिया है वाई आ टू स्क्वेर बाई टू और वाई वनका मतलब इस पूरे अबडिकास सेंटर ऑफ मास का वाई कॉर्डिमेट जो कि फोर आर बाई तरी पाई है माइनस एटो मतलब यह वाले रिया और वाई तो मतलब इसका सेंटर ऑफ मास अपन एवन माइनस एटो इसके आगे मैं करूँ है पाट्टू का एट्री असीम को डाउटे अजब इसके आगे वाई है उसको डेके फॉर्म में बेंद हुआ जिसमें ये ये लेंग 5 सेंटिमेटर है ये लेंग भी 5 सेंटिमेटर है और यह लेंग सिक्स है इसका लीनिया मास देंसिटी और इसका लीनिया मास देंसिटी सेम है इसका लीनिया मास देंसिटी डबल है तो हमें इसका सेंटर मास डूमना है तो वापस से इसको लोग एकसेस माल देंगे इसको हम लोग य एकसेस माल देंगे तो य सीम का फॉर्मला लगेगा मतलब इसका मास इसका मास हो जाएगा लैम्डा इंटु फाइव वाइवन मतलब इसका सेंट य और आफ मास का व्ली कोडिनेट तो बाद में निकाल लेंगे ये डिसन्स 6 होगा तो ये डिसन्स फ्री सेंटिमीटर होगा ये थ्री है यह फाइव है यहां पर पायितो बृष लगाँए तो यह फो शेंटिमीटर आजायेगा तो इसका सेंटर असका वाइग और इसका सेंटर असके बीच में होगा ऐसे करोगे तो यह पॉइंट भी इसलेंग का मिट पॉइंट होगा तो यह जो डिस्टेंस आएगा वो टू आएगा तरसिका शब्सकें रोमस को य कोडिन वाजय गर में आ्रिस्कामद देडिल्सकामों जाल आ जब स्बीट्ब में प्रिकूर कोडियरं फिर्च ट्क्रवेरे चंद्धत आट डॉक और जिए यक कर्दिक आट हून का वाइ को दिन जो कि फूर ये संट रड़र ये संट रड़र कि आपिंगे अर्व कर आख से अर्व कर दो अर्व कर दो मैं अर्व कि अधार कि आजयता है सबस्क्राइब है लेकिन ईकली कभी वह सम्झानिए इक लिटी इसस्टम में कितने पार्टिकल यह तो बोला दी अगर एक ही पार्टिकल है उसका सेंट्रम कहां पर होगा कि अच्छा हां सब्सक्राइब हो कि अज़र है कि अग्व अग्या और क्या दॉप्त करना था डबलू पी का सथ से पुछ था एक साइस टूपर तो प्ट करना डिसकस पासर बोलो क्या डायूट है यह से लोग्त करना डिसक्स बाद है यह यह पिलू कि पैंसर का पराब रभी कि लिद्ट्रोंस वाला कि ट्रांसपर करेंगा कि नुप्री फिजिक्स करते हैं तक बता तक दो ना केलोरी मेट्री पूरा हो गया हीट वाले साले हो गये हाँ और मॉडल हाँ कंबाइन करें पड़ाएं के सब्सक्राइब नहीं सर्षा वालग तेक्ष ही ही भगाँ तेक्षा पड़ाँ है कि और अ यै नहीं सुझ काईशाएं कि यह इस दुग्च्ट ये अगल खुग्च्छराशाएं ये की तेक्षाएं आपको एनरजी एकसाइस टूब पार्ट तू में किसी को डाउट है सेक्स्ट पार्ट टू कर रहा है पार्ट नहीं तो था पार्टन तो हूँ बहुत से अच्वित करें नियुक्त कर दो दोगे यह प्रट नहीं है यह कौन से कुछिशन्साल कर देख उसके लिए में इसे बता लाई कि देखो यह जब उपर जाएगा ना अगर यह रफ सर्फेस है तो फ्रिक्शन का वर्गडन कितना होगा माइनस में आंगे कॉस्टीटा दो एस और इस ट्राइंगल से एस कॉस्टीटा क्या बन जाएगा एक्स एक्सरिक्शन कमणे वड्गन की यह यार रखा करो मतलब जब फ्रिक्शन की वगडन प्रींगन में लोग जोगन मैं दिश्परस्मिन युँए वालल essayनर और एक्सरिक्शन कम्में पतka यह येक्सरिक्समिंण ऐसीसमिण एवाल लुए तो सिक्स्ट कुश्शन में न ये हैं यहां बिना ऐसे अगल में हर छोटा छोटा पार्ट को एक इंक्लाइं लेंगे समां सकता हो कि नहीं है कि वह वां सर्सक्राइख पार्ट इंक्राइं ले मानोंगा अलीच कर्णा बिन मानोंगा तो अब जो खोता है वह था मामै इन गैस्ट कितना मुवकिया तो यहां पी friction यहां से लेकि यहां तक की बीच में friction का work done कितना होगा minus mu mg into इस incline plane में यह वाल आएगा, इस incline plane में यह वाल आएगा, इस incline plane में यह वाल आएगा अब सारे चोटे-चोटे work done minus mu mg dx dx होते लएगा सब को जब हम add करेंगे तो minus mu mg तो comma आजाएगा यह सारे dx का स्थम कितना बन जाएगा आज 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 तो अब में अगर वो निकालना है तो हम लोग वर्टेजित वर्ट लगाएगा यहां पर mg work done कर रहा है, friction work done कर रहा है और tension work done कर रहा है mg का work done होगा, minus mg into r, friction का work done होगा, minus mu mg into r और tension का work done हमें लिखा रहना है तो tension का work done आजाएगा इसमें जो path follow कर रहा है वो क्यों नहीं लेंगे यहां पर समझें लेको जो इसने जो path follow क्या उसी का में लिखा फ्रिक्शन का और फिर s cos theta x बन गया तो यह friction का work done एक थोर सा शॉटकट तरीका आगे फ्रिक्शन का work done हम डारेक्ली लिख सकते माइनस में एम्जेंट एक्स एक्स ना वहां पर वहां पर तो पादेना अपर को है बट कर पादर एक छोटा सा एलीमेंट लोगे तो वह almost straight है कि नहीं तो फिर उसको जो माइनस में एम्जेंट इंटु दी-एक्स होगा और ऐसे सारी पाथ चोटे-चोटे इंट लिखे एड कर देंगे तो इस अब आरत आट रहा लागे इब्राम यूट राइन यूट कर था पर रही सब आशी सारे दुआ चोटे-चोटे दृष होगा आख इसे तो समझ रहे? बर कितना उसने ट्राइवल किया ठीक इस्प्रेस्मेंट हुआ उसके साब से वर्कडान लिखेंगे ना कि मैंने डिस्प्रेस्मेंट के साब से लिखा था माइनस प्रिक्शन लग रहा है और यह एस को सीटा एक्स बन गया यहां से यहां थे का मैंने एक्स हो जाएगा पर अगर में उसको इसी लिए हो गया इसको एससे समाच दख्चा ना कि माला मैंने नॉर्म पॉइंट पे नॉर्मल पे माला फिर उसका एम जी का वो डारेक्शन में लिए उससे निकालेंगे तो वही फॉर्मिला भी बन जाता है वही होगा मतलब माइने नॉए एमजी कॉस्टीटा नॉमल होगा इंटू डी एस आएगा लिएस इंटू कॉस्टीटा क्या बन जाएगा डी एक्स और सारी डी एक्स का सम्पिर से हारी होगा या साम्झा सम्झा अज्फने इस ने लुछ सैन्गे इस तरिए तरिक्सट इन्गे तरिए यहां प्रॉट रखंग जैक जो जो प्रॉट रंग जो जोड़ी इसमें एंबन पर वर्ट के अनर्जी लगा की करेंगे ना इंच वे पिर फ्रेफ लग जा इसपर विला इसको नहीं नहीं इसको इसको मैं बता रहा हूं यहां पर एंवन को कौन को कौन कर तरह किच रहा है कि मैं वन पे अपना गाए फोर्स फोर्स एम एंवन पे लगाए सब्सक्राइब कि एक सब्सक्राइब तो एंटू वाला मुव कप करेंगा जब के एक सब्सक्राइब कि इस पर एक सो कितना होना पड़ेगा मैं जिरो से मैंग्सिमुम एलॉंगेशन कितना होना पड़ेगा कि इसमें लेकि मैंग्सिमुम हो रहा है उस दौरान एंटू मूव कर रहे क्या मैंग्सिमुम एलॉंगेट होगा तो जब मैंग्सिमुम एलॉंगेट होगा उस सामें एंवन का वेलॉस्टी कितना होगा मैंग्सिमुम एलॉंगेशन में वेलॉस्टी पीरो इस पर हम लोग वर्क एनेजी तिरप लगा देंगे यह मैंग्सिमुम एलॉंगेशन एक्स है तो इस पर एक तो फोर्स को अटकारा एफ इंटू एक्स एक्रिक्शन वाग्डिन कर रहा है इस इक्वल टू और कोई वग और स्प्रिंग वाग्डिन कर रहा है इस इक्वल टू जीरो एक्स को डाल देना यहां से एक्वाग जाएगा कि अधि कि अध्युक्ष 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 कि अध्युक्ष कि डूअ कि cya अध्युक्ष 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 का वारिश्ट्र में लबहाने किया अभी तक जब यह यहां पहुंचा उस दौरान M2 नहीं किया जैसे यह यहां पहुंच जाएगा अब M2 जास्ट स्लाइड होना चाहेगा कुश्चन नम्बर आई कुश्छन गजाँ अजा हाँ कुश्छन जास्य थिए कुश्छन जास्ट यह यह गगाँ कुश्छन जास्ट थिए इसका मास है 4 kg यह दिस्टंस है 4.8 मीटर पूर्पन 6 मीटर ब्लॉक यहां से यहां तक आया फिर स्प्रेंग को कंप्रेस किया स्प्रेंग को इसने एक्ट्राइल कंप्रेस किया 40 सेंटिमेटर और यह प्याकर रुख किया और फिर यह रिबाउंड किया यहां से यह वापस इबाउंड किया अब इनकलन अभड यहां पर फील करोगे ना ये मतलब यह पर यह ब्लॉक आ रहा है इसको कंप्रेस कर रहा है कि वापस कर रहा हो लिबाउंड यही तक कर रहा है तो ये जो मोर्त है कि रश ये स्मूर्थए बर अलब स्मूर्थ होता है ये वापस पूरे स्जेक्टिक्टी यहां तक जाता ये यहां तक नहीं जा रहे है अब 적म दाफु रफ दाफ तब यो स्लोड़ाउन हो रहा है अब स्टार्टिंग में इसका वेलास्टी जीरो है जब मैक्सिमम कंप्रेशन हो रहा है उससे में भी वेलास्टी जीरो है और जब यह वापस यहां तक पहुंच रहा है यहां पर पर एक तो 10 अटमीछ वालन स किर रहा है यांट 237 इंट मैं यह व्र दिस्टेशमेंट जोकि 5 एद स्टी वालं स्टीतों lately कि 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 पॉइंट पॉइंट करा है माइनस हाफ के एक्स का स्वेर एक्स मतलब स्प्रिंग का कंप्रेशन जो की पॉइंट फूर है कि इस एक वर्टों चेंजिंग कानेटिक एंजी जीरू है फिर हम लोग यहां से यहां तक भी वर्क अनेजी थिर्म लगा देंगे यहां से यहां तक एप्वंगर माइनस एंप्री सेंट इसंड़ी एफो यह वाला इस्क्रीशन थिह कर रहा हैrous के एक स्क्वेर इस दोनों को सॉल्व करेंगे तो अंसर आ जाएगा किसी को डाउट है किसी ओ करेंगे तो और शोंडने मिभके अखच्कश्छ जा का स्क्रेव viens क्षच्छ्छनिड अ झाल question number 11 में हमें ये block को यहां लिखे आना है spring को block को वापस लिखे आना है इस दोरान यहाँ पे slipping नहीं होना चाहिए यहाँ पे slipping होने का tendency maximum जब spring maximum compression पे होगी जब spring maximum compression पे होगा तो सबसे पहले तो हम लोग वर्टाइनर्जी कंदर विशन लगा देते हैं इस पूरे को सिस्टम मान रहे है तो विक्षिन तो वगन कर दिगा क्योंकि यह स्मूथ है तो एनर्जी कंदर विशन लगा सकते हैं तो यहां से जब maximum compression होगा तो कारेंटिक एनर्जी का डिक्रीज होगा एनर्जी सिस्टम का हाफ एम में स्कुरेज होगा स्प्रिंग का पुटेंचिल एंक्रीज होगा अब जब स्प्रिंग मैक्सिमन कंप्रेस होगा एक्स तो उस समय स्प्रिंग इस पर पोस लगाएगा के एक्स इस समय इसका प्रिक्शन लग रहा होगा वो कौन सा फ्रिक्शन लग रहा होगा इस समय यह जस्ट अलग होना चाहते हैं बट अभी तो साथ में ही है तो दोनों का एक्षिन डिफेंट होगा गे सेम होगा आज एम हो अभी समय इस पे लिमिटिंग इस तरफ लगेगा मुवें तो इस पे लुटिस लो का का एकवेश्न लिखेंगे तो नेटीप वस इस एकॉन का की लिखेंगे तुनक वस इप्र कुर्वेश्न लुक ऐस अपरे means इंटू ए पुश्कर बढ़ वा यहां से हम लोग के एक्स निकाल लेंगे तो यहां से एक यहां डाल देते हैं एक टू है को यहां डालेंगे तो के एक साज आएगा फाइफ के एक सफाइब आगिया के दिए एक तरह जाएंसे मारा पाइब आप पूर हन्ड़ दिए बन्वाइटी एक स्कुए अडाल देंगे एक स्कुए इसक्वाइब तो हन्रेड इंटू एक सेक्स मतलब वन वाइटी यह में हमारा जाएगा वन बाइट अन्वित अग्टनिया वैं कि संटी मीटर में निकालेगे तो खंडी से मंटिक्टिए गर देंगे कैसर इस नोट यहीं सपर डिपैंड नहीं कर रहा है किया मैम क्वर्ष प्रिंग कश्पी अंतर यह एका देखो ना सर एंसे नाइन इसको मैंने कुछ गरबड की नेट पूर्स इसकुल टू एम में नेट पूर्स इसकुल टू एम में सब्सक्राइब गरबड यह एट होगा यह टू बाइंडेट वन बाइं फिफ्टी होगा अभी भी गर्बड लग रहा तुब हम सम्झा दूंगा एक सेकेंड वन बाइं कुंटी फाइफ पी निकान रहा है अभी वन फाइफ इन फंड़ अंड़ अंसर क्या दिया वह एक बाव अबस चेक रहां तो इसन नाइन ट्वैंटी इस निवें बाइफ इन टूंड़ इस इकोल टूट्वेंटी सेंटिमीटर पर सेकेंड किसको नहीं समझ में आया है सबसे मैक्स कब होगा कि यहीं पार्ट नहीं सुन्गा है कि मैक्सिमुन कब होगा कैसे माल चाहिए नहीं परेशन की टाइम उनकी होना चाहिए जैसे एक ब्लॉक है यह इसके पास वेलासिटी वी है इसके पास वेलासिटी वी है यह सफे स्मूर्थ है और यह सब्सक्राइब तो यहां पर रिलेटिव मोशन हो रहें क्या इन दोनु ब्लॉक की बीच में इस समय है नहीं सब्सक्राइब और अगर यहां से इस ब्लॉक पर फोर्स लगा दूंगा अब रिलेटिव मोशन होने का टेंडेंसी होगा की नहीं तो अब फ्रिक्शन यहां पर लगेगा क्योंकि वो डिलेटिव मोशन होने से रुखेगा यहां पर फ्रिक्शन लगेगा वो भी मैक्सिमम लगेगा इस ब्लॉक को यहां चेक करने के ज़रक नहीं पड़ेगे ना जब ब्लॉक आ रहा होगा स्प्रिंग के तरफ तो इतनी जादा वेलोसिटी वेलोसिटी के कंडिशन नहीं होगे ना कि ब्लॉक आगे चला जाए नहीं यहां पर कुष्षिन का लेंगवेज पड़ो ना कुष्षिन में पूछाए कि मिनिमूम वेलोसिटी बताओ तक हो अब भी इस लिपना हो तो मिनिमूम वेलोसिटी निकाल रहे हो और हम स्प्रिंग एक बर भी निकला रहे तो सबसे ज़ादा स्लिपने का टेंडेंसी लग दिया उससर में स्लिप नहीं हो रहा तो बाकी कभी स्लिप नहीं होगा आसे समझाओ इसमें एनर्जी कंजर्वड है तो मतलब फ्रिक्शन तो स्टाटिक तो मैं बाद में भी वेलोसिटी सेम ही रहेगा ना इन दोनों का वेलोसिटी हमेशा सेम रहेगा वापस यहां पुचेगा तो वी जाए क्योंके फ्रिक्शन तो अग्दर कर लिए कर किसी को पर डाउट है अजाओ वेलोसिटी गजँ पर किसी को दो में तो भी जबाद है कि ले लुट वेलोसित को वेलोसिटी इन तो इस यद्सेफ्टी का को पर दो दो किद्टी थेख्टी का बाद है बाहर सर स्टे मिब्हूंड रहा है कि मतलब यह स्प्रींग उसपीं इमपल्स निदे रहा Приस belong spend um और शार आपिंपहस्यित तो देता हिए बार शार बों Ideal आओ जो तुम्हें के कि कि सप्रेंग इन ना सप्रेंग पॉर्स में इंपल्स का माना धाइश थो कि काक्ट से इंहित्फ में न रहे हुए। विविवाइब थिंपल्स नहीं है उसका इंपल्स कि इतना होगा और मोस्ट णिटाइम के दूरान स्प्रिंग पूर्स का इंपल्स और मोस्ट जितना होगा तो बदा टाइम लोगे थे इंप 네 फिट जेरो नहीं हो चोगा तो वो तो average force ही होता न सुर यह लास्ट समया क्योंकि टाइम होगी अब फिर पूरा discussion में लेक्षे चला जाएगा गार है है और यह दिस्तस्याइल है और नैच्छी लेंग बिल है और दूसरा इंड में रेंग है इसका मास है अब इस ट्रैंगल से ये टीटा है ये लेंग आजाएगा आल बाइ-कॉस टीटा ये ल्बाइ-कॉस टीटा को इलससे जो कि बेंगा एक मतलब बिसिकली कॉमन निकाल देंगे तो एल सेघी थीता माइनस बनी स्प्रिंग का लांगिशन है अब यहां पर इसका व्यलासिटी जीरो है यह यहां से यहां तक आ रहा है जब यह यहां पहुंचा तो इसका वेलास्टी इतना हो जो गी वैने कुशन में तो बाइट री अंडर रूट ऑफ के पाइएम तो यहां से यहां तक के बीच में कोई नहीं लग तो सिस्टेम का मैंजी कंद्र रव कर सकते हैं यहां पर यह पर यहां पर पहुंच गया तो इसका पुटेंचिल एंजी टिक डीज वा तो इसका का नेटिक एनरजी पहले जीरो था बाद में इतना हो गया तो इसका का इनरजी इंक्रीज हुआ है हाफ हैं वी स्क्वैर यहां से टीटा जाएगा है ठीकिये सब्सक्राइब कि अ कि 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 अब नेक्स्स टोपिक हम लोग पढ़ेंगे मोशन और सेंटर आफ मास मोशन आफ सेंटर आफ मास तो सबसे पहले तो हमने अल्यडी पढ़ लिया पुजीशन प्लाश दिस्प्लेस्मेंट अफ सेंटर आफ मास मैं एक्स वाल लिख रहा हूं तो सेंटर आफ मास का पुजीशन होता है एंवन एक्स प्लस एंटो एक्स दो प्लस अपॉन अपोन एंवन प्लस एंटो प्लस विपोजीशन आफ सर हेलो प्रशाद बीच में आवास चला गया और एक आगे डाउट था सर बीच में चाद आवास चला गया ने अच्छले क्या अभी टाइम हो गया मैं नेक्स क्लाश में डिसकस कर लूंगा 45 मिरिट्स हो गया हमारे अच्छा ठीक है सर कौन से कुछिन में डाउट था 15 वाला एक पढ़ रहा णुसरोट नञीक अमोड पाइट उससने च्छ naught एंड टांने लिए तम क्रोटा है बताओ अगर मैं पूजिशन निकाल अगर मैं डिस्प्लेश्मेंट का डिस्प्लेश्मेंट होगा और यह सब भी डिस्प्लेश्मेंट होगा तो यह टम क्या होगा हिस्प्लेश्मेंट किसका is element का मैं मन का नहीं मन का सेंटर ऑफ मास्क तो का जो सेंटर ऑफ मॉस्प्लेश्मेंट लोगा यह वेक्टर फॉर्मॉला है मैं मैं कुछ को आर लिखना चाहिए तो जाला बैटर मैं आर चेंज कर देता हूं कि इसमें आर लिखूंगा तो सब आ जाएगा एक्स वाइज सब जनलाइस हो जाएगा तो ध्यान रखना डिस्प्रेस्मेंट लिखा तो भी फॉर्मॉला पोजिशन लिख रहा हो तो यह M1 के सेंटर ओफ मास्ट का दिस्प्रेस्मेंट है अब इसको हम लोग डिफेंशे कर देंगे थो आपको आर्टिं कर आइम के लिखेंट में इन निया बन जाएगा वेलासिटी आप सेंटर ऑफ मार्स उसको डिफ्रेंशेट कर दिया तो यह एक्वेशन आ गया एक्वेशन में वीवन क्या है एलिमेंट का वेलासिटी वेलिमेंट के सिंटर मास का वेलासिटी और इसको वापस डिफ्रेंशेट कर देंगे तो हमारा एक्वेशन आ जाएगा यह भी वेक्टर फामुला है यहाँ पर फिर से एवन एमले सेंटर आप मास का एक्वेशन है यह कॉपी कर दो बग्यास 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 अगर यहां मेर्ण विखें नीए उससे ख़के अधर लिनिया मुमथन जायका लिनिया मुमें डपो म तू है विखेंगे समय विखेंगे पार ममें टेनम अट निंगे हम लीनियम मुमेंटम कि एड अफिर को चेंगे बंद कि अब जाएगा लीनिया मूमेंटम के नीचे संव चीज मन का मास एंटिए अब का मास सबका मास कोग कर देंगे तो Duski अब क्या बन जाएगा total mass of system और left में VCM है और right में यह है तो यह दोनों equal है यहां से अगर मैं linear momentum of system निकालूंगा तो वो कितना जाएगा mass into velocity और center of mass अब करेंगे यह लिए momentum of one है यह momentum of two है तो यह पूरा चीज मुमेंटम of system हो जाएगा यह पूरा चीज mass of system हो जाएगा तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं इस दोनों से अगर मैं system निकालूंगा तो में जाएगा तो सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखना system का linear momentum का मतलब क्या होता है system के अंदर जितने भी particles है वो सबका linear momentum का sum यह समझ के याद रखना system का linear momentum कि इतना होता है system के अंदर जो भी particle है उन सबका linear momentum का sum और वो इतना होता है of mass एक object है कि point है एक point है उस point का कोई mark होगा क्या सब किस्टाब्स आवाज निया नहीं होगा न तो पूरे mass को नहीं होगा तो डिपेंड करता है होगी सकता नए भी हो सकता है ने मलब कोई object होगा है point है point होगा point होगा point होगा point करता है कि नहीं point करता है कि नहीं center of mass का displacement velocity अके लिए सब होगा कि नहीं हाँ होगा but center of mass का कोई mass होगा नए मास में होगा momentum होटा है MN2E center of mass के पास कोई momentum होगा हाँ होगा center of mass के नहीं होगा center of mass का कोई momentum भी होगा center of mass के पास कोई object होगा point है वो गूद करता है कि बस वेलाउस्टी अक्षेशिए पास की दिस्टेश्म यह सब बॉता है राके सबस्टेश्ट पर लगता है लगता है तो यह जिए दिहान के था अजिए सिस्टम का मुमेंटम का मतलब नहीं होता है सिस्टम के अंदर जोगी तरजे है उन सब का मुमेंटम का सब कि कि किसे को करे डाउट है लाउस्टी लिखेंगे यह वेलास्टी किसका लिखेंगे ध्यान रखना तुम लोग नहीं लिखते हो तुम लोग हमेशा गडबढ़ करें इसमें सिस्टम का लिए मोमेंटम लिखना है तो मास इंटू वेलास्टी लिखेंगे वेलास्टी किसका लेंगे हैं कि इस एंटर आफ मास का तो यहान रखना इसको फिर नेक्स्ट नेक्स्ट मार लोग सिस्टम है उसके अंदर टीम पार्टिकल्स है कि वन टो त्री अब ऐसा हो सकता है कि यह पूरा सिस्टम है कि ऐसा हो सकता है कि वन वाले पार्टिकल में थ्री वाले पार्टिकल ने वन वाले पार्टिकल को अपने तरफ एक्ट्रा किया आटिए फॉर्स ओन वन के टो थी एलोट ट्रैक करेगा फॉर्स ओन थी ओन ये तोनों फॉर्स का मैगड़ी क्या होगा को ऑलोगा लगा लेट टॉक प्समें को एक ट्रैक कर रहे हैं कि यह मुद्स में जुसर्फ को ट्रेक कर देंग और ऐसा भी हो सब्सक्राइब बन में पेस्टनल फूर्स लग रहा है तो में पेक्टनल पूर्स लग रहा है तो हमने पड़ाता ना एंबन एवन का मतलब क्या हो जाएगा अब इसला कि नेट फोर्सस का सब्सक्राइब बन में कौन सब पूर्स देंगे यह था देंगे आरे में एक याल ने पुछा है तो पिर एक ही लेंगे ना अगर नेटफोर्स वन वन वे तो वन सिस्ट्म वहस्टूम तर करना वाद है तर पाठिकल नंभर वान के याफ ने निब이다 एफ और रहे हैं ने एफ रहे हैं आभा पुसे में पीफ तुस्पिंगा ना तो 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 अग्वार्ट ना तो नहीं जो खोट तुस्पाटाइब ने विए तुस्में भी शुच लेंगे कीरें तो अम यह सारे नेट फोर्ष को एड़ करें यह सारे नेट फोर्ष को जब हम एड करेंगे तो यह वाले फोर्स क्या हो जाएंगे कि करेंगे पूरा सिस्टम का हो गया अब यह सारी फॉर्स को कैंसल हो जाएंगे तो यह इंटर्नल का नेट फॉर्स कितना आ रहा है और नीचे आएगा मास ऑफ सिस्टम और लेफ साइड में कौन है एकसलेशन ऑफ सेंटर ऑफ मास तो यहाँ पे नेट external force on system mass of system into acceleration of center of mass यह अबने पड़ रखा है बसे इसको प्रापर मेने डिराइफ की किमये टाइब जो पॉर्स को लहा है mass of system into expression of center of sir बोलो sir आपके जो डाइग्राम में F1 F2 F3 क्या है वो रिजल्टेंट पोस्टीजेक्या जा बोल रहे हो एफ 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 टो एफ ट्रीकैल सर एक्ट्रम अजब कोई एक्टोर्स लगारे मन को दूसरे पॉर्स लगरे एक्टर्णली यह सब जो पिंक वाले यह आपस में इसरे लिए पर अपले एक्टर्णली लगारे अच्छा को और फोर्स है ना हां थीक है कि इसे को कर डाउट है यहां तक सब्सक्राइब का मतलब होता है कि सारे को साथ का संट मतलब तू पर साथ का संट मतलब धी पर सारे जा तूंब इस अगाराल करेंगे तो यह पूरे सिस्टम में यह सब इक्व promet Abaza क currency को भाले हो जाएaden व्हे सिस्टम है पूरस है तो इंटेर्णल पूर्स कसम जीरो हो रहे है और यह ग्रीवाले एक्सिटेर्णल फूर्स है वह आ रहा है अब यहां पर ACM पम्रूब लिख सकते हैं मैं या लिख सकते हैं मैं लिख सकते हैं लिख सकते हैं यह हो जाएगान दीवाई घी और ए जिस्टेम ईंटु वे चेम और यह एम सिस्टम इंटु वी सिंट बन जाएगा ममयं तम प्रिक्री आनें मोमेंट्म लिख स्टुश्थ कि हुआ है कि यह हमारा एक और एक्वेशन आगी है कि ने टेक्स पूर्स किसके एक पूल होता है डीपी वाई डीटी जिसमें पी लीनियम हो इंदम आप सिस्टम है अब अगर अगर एफ नेट एक्टनल पूर्स जीरो हुआ अगर यह पूर्स जीरो हुआ नेट फॉर्स तो फिर यह चीज़ क्या होगा कॉंस्टेंट हो जाएगा मतलब कंज़व जाएगा कंज़व हाँ उसका सिस्टम का लीनियम और मशूल होता है तो सिस्टमक लीनियम मुवेंटम क्या होता है यह एक्सा मतलब तो यह भी याद रखना कि सिस्टम का लीनियर मोमिंट अब कब गंजर्व होता है जिब सिस्टम में नेट फॉस सीरो होता है अब तुऐसा ध्यान सबमें इस फार्मüpल ने देखने में तो सिंपल लग रहा है तो यह फॉर्मुला ग brag एक क् इसा कि वेक्टर टो रॉय्प्टर फार्मुला तो जेसे तीन चर अबज़ेक्ट एक आप्जेक्ट कैसेइस के वास्केश्ट में है कुछ दूसरा उबजेक्ट ऐसे है उसका वेलॉस्टी एस डिरेक्शन में है तो जब मैं यह फॉम्मला लगाँ गो तो डिरेक्टी लिख दूँगा वी टू लिख दूँगा क्या वैलू हम् ihr उड़ाइंग में लगाएंगे जब मैं एक्स डा doe अब में को सारा किस टाइरिक्शन कर लेना पड़ええज़ आप जियुक्त twisting आप तो जब मैं एक्स दारिक्शन में लोंगा ना उसमें भी मुझे धियान रखना पड़ेगा कि अगर एक के पस वेलॉस्टी राइट में है और दूसरे के पास वेलॉस्टी लेफ्ट में है तो राइट वाले का वैलू अगर मैं पॉजिटिव डाल रहा हूं तो मुझे लेफ्ट वाले का वैलू कैसे डालना पड़ेगा कि लिखुआ है यह मैं अधिस करिया है यह राज़ धार्छ नहीं कि लिखुड जो है खिलेत कि किया यह जैश कुछ भी ले थИ खोगा जो थोड़ा सा दिहान ढखना करिसे अविट में द्यान है यह हम हम as the hole एक सत्म ही लगाते हैं, X को लेटे हैं, और चब घरोएं को प्लिसान की ले रहे हैं. left को plus ले रहा हों तो right वाले को minus ले परेड़े है similar वाला भी vector formula है तो हम xy अलग अलग लगाहेंगे x में भी अगर right को plus ले रहो तो left को minus लेड़े रहा है सब्सक्राइब समझ के करना इतना भी असान फार्मॉला नहीं है यह यह यही है तो वेक्टर फॉरुमौला थिवस्साइं मेन पड़ेगा धॡ़का। और याजक्ना इंवार्टम को बने मोमेंटम कर दो कि सीका मोमेंटम लिखो गे तो मास इंडू वैलांसटी कि स稷 लो मेशा कि सबी मोमेंटम से शूसकर भी मोमेंटम लें है कि सावर्फ सुlassen को संथ सेंटर आप मास का सिस्टम की और सिस्टम का नीनिया मोमेंट अब कब जब उसमें इसका मतलब क्या है हमेशा कॉंस्टेंट रहेगा इस नहीं होगा मतलब हमेशा रहेगा मतलब इसीव इनिशल और फाइनल सेंगों के हमेशा सेंगों अधिकाश्यम के इसे विश्टम करेंगे पर हमेशा सेंगे नहीं होगा कि इसी को कोई भी डाउट इस नहीं से तो एक दो सिंपल सिंपल कुशिन करो एक अबजेक्ट है उसका मास 1 kg है वो ऐसे जा रहा है दूसरा उसका मास 2 kg है इसरा अबजेक्ट है उसका मास 3 kg है 1 kg है चलो यह अबजेक्ट राइट में जा रहा है इसका वेलास्टी है टू मीटर पर सेकंड यह अबजेक्ट उपर जा रहा है इसका वेलास्टी है टू मीटर पर सेकंड यह अबजेक्ट बाहर के तरफ आ रहा है इसका वेलास्टी है टू मीटर पर सेकंड तो यह एक्स डारेक्शन है यह वाई है और बाहरवाला जर्ड है हमें इस सिस्टम का सिंटर आप मास्ट का वरॉस्टी बताना है आई के अपके अपके अपने हैं त्राइक करके बताओ कि अ धिया गया प्टैं नगमा है और अ प्टैंशन हुद्टरी बताओ कि अ प्टैंशन यह ्शेलब में दिए Shankna गे में प्रफे को never iłू अब्बरब में कर्फे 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 कर्फ अन्यू अंद हाफाफे कर अ अ symbol झाल झाल इस सिस्टम का जो हम लोग center of mass velocity निकालेंगे तो हम x का लग से निकालेंगे, y का लग, z का लग. जब हम x का निकालेंगे तो वह m1, v1, m2, v2 वाला formula यूज़ करेंगे, तो x direction में इसका mv कितना है, 1 into 2, that is 2. प्लस इसका mv x direction में कितना है, इसके पास कोई velocity निया x direction में, तो इसका mv 0 है, और इसके पास यह x direction में कोई velocity निया तो इसका भी mv 0 है, तो सिर्व यह 2 आएगा. divided by m1 plus m2 plus m3, जो कि 4 होगे, तो यह center mass का x direction का velocity आगया, तो यह i cap, अब जो मैं y direction में निकालूँगा, तो इसके पास y direction में कोई mv नहीं है, इसके पास y direction में velocity है, तो इसका m into v का value आजाएगा 4, इसके पास y direction में कोई velocity नहीं है, तो इसका भी 0 लेंगे, अब आपन m1 plus m plus m3 अब जब z direction का निकालेंगे तो इसके पास नहीं है, इसके पास नहीं है, इसके पास है, तो यह हमार answer है, किसी को doubt है, यह को तो नहीं है, लिएा ली यह को आई बड़ित व्हाओएगागाग करिंगे, इसका भी सेंट्रमास का वेलाउस्टी निकालो आई केंपी केंप में स्कोंति जहारा एंदर केंफ में जहांके वेलाओी थो येस पफितर केंपी केंपी सेंट केंपी केंपी को में केंपी केंभी स्ब्सक का वा o कि प्पोर्द घजा कि नहां जई एकैंत। कि दो प्पोर में जोगी कर तो कर पसकते है तो कर दो कि अपकें टून नहीं कि अपड़कें चाहते है कि कि अपर जाई आख यज आँ कि इँ जब है कि घए जुए झाफंश तो कि अपकें कर दो हुआ है कि यह थे कर से बार्द का नेखिश का नेखिश टो ना मयना वहां बात बाद धाद है तरे टार्मी कि घड़्स अधिश कि बादिता है अधिश्ट मीन Лवी सब्सक्राद कंचे लिए टे का बाद दिए टे टे में कि अधिश हो ने टी टेमा टे बाद दिए त्टोवक। एंगल में अलेगे झाल लेंगे तो अलग जcking नेटीका में इस का वान्यवी का ये इसका भी शिर्ष्ण अब जब मैं लगा तो इसका में वैलियू हो जाएगा 4 और ये राइट में इंटु वी जरुब त्री आगा ना हां त्री आगा त्री आगा त्री आगा त्री आगा तो इसका वाइड आरेक्षिन में में एंटु वे थ्री और इसका वाइड डिरेक्षिन में में एंटु वी तो इस्टीन और दोनों सेम डिरेक्षिन में तो दोनों प्लस किया मैंने अपन एंवन प्रस एंटु जे कैप तो सांसर आ गया इसको कोई डाउट है लो सब्सक्राइब यह चीज़ अच्छे से समझना बहुर अच्छे से यह हमारा सिस्टम है इस सिस्टम में अजर मैं न्यूटन स्लों लगां तो किसका एक्सलेशन परके आरे किसका आए अप्सक्राइशनाइगा कि में सेंटर आफ ओश्क्राइब करेंगे तो कि किसका आया ना छूस्तियु přिई की ऊचैनि दो सब्सक्राइब कर दें तो डिस्प्लीसमेंट या फिर पोजिशन किसका रेगा थैन्टरलफ मास्का तो नेट पोर्स से ना हमें किसके मोशन के बारे में पता चल लाएं पास नेट फोर्स से किसका मोशन के के बारे में पता चलता है तो ज्यान रखा कि नेट फोर्स से किसकी मोशन के बारे में पता चलता है के यहां से यह नियूटर स्लों से इसका अचलेशन आया क्या इसका लगाएंगे हम पूरे सिस्टेम में न्यूटर लगा रहे है तो इसका अचलेशन आ रहे क्या के सेन्टर आँग कर ंचलेशन आ रहे है तो इसका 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 परचलेगे है तो इसके मोशन के बारे में पता चलेगा और चलेगा नहींपैंदो ध्यान रखिश्टम में जो नेट फोर्स से ना Newton's Law से इसकी मोशन के बारे में पता चलता है center of mass का motion के बारे में परचलता है system के अंदर जो particles होते हैं उसकी motion के बारे में परचलता है नहीं तो यह ध्यान रखता है कि net force से center of mass का ही motion बता सकते हैं system के अंदर जो particles से उसका motion हमेशा नहीं बता सकते हैं कभी का बता देता है लग बात है यह बहुत important है सिस्टम में जब भी नेट फोर्स लगता है ने ओर से हम किसके किसकी मोशन के बारे में बता सकते हैं सिर्फ सेंटर उब मास की मोशन के बारे में बता सकते हैं सिस्टर के अंदर जो प्रेजिट ने पारिकल सुन कि मोशन के बारे में हमेशा नहीं बता थे हैं कमी कब बता देते हैं वह अलग बात है विकाद कम बताते हैं जिस सिम्पल सा कुषिन में है अभी मैंने बटाया उसके according स्पोर्स से हमें किसका motion पड़ा चलेगा किसका परचलेगा उसको इंटिरेट करेंगे तो किसका वेलाउस्टी आएगा उसके इंटेदेट है ने तो किसका डिस्प्लेश मिले किसका motion के वारे में पड़ा चलेगा झाल अच्छा करो अच्छा करो से ना इस पूर से ना इस ऑबजेक्ट का अच्छा का निया था है इस अच्छा को जा जाता है लेकिन ये अबजेक्ट था स्पेशल है इस आप्जेक्ट में ना हर पॉइंट का रॉडब अच्छीन सेम तो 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 फिर अच्छीन को इंटीएट करोगे तो हर पॉइंट का वेलबस्टी और शेंटरंज का वेलॉस्टी भी सेम अगा displacement भी सेम होगा तो जो सेंटरों मास का मोशन हो गा वो ही बागी सबकामोशन होगा थो सेंटरों मास का मोशन पड़ा चला कि सारे पॉइंट का मोशन पड़ा चलिया आए वे तार पुरे इसे हमेशा नहीं होता है तो अगर मैं न्यूटन लगाँगा तो मैं पूरे राट की मोशन के बारे में बता पाँगा के सेंटर ऑफ मास के बारे में बता पाँगा तो अच्छे से ध्यान रखा हम से ना हमेशा किसका मोशन पता चलता है सिस्टम की तो पार्टिकल से उसका मुशन हमेशा नहीं पता चलता है कभी को अचल जाता है अलग बात है इसे को कोई डाउट है अच्छिए इसे का वर्टिकल की तरह ऑफ फिर व्यूंपर ना वो यूनिफर्म था बॉड़िप्टिशन आ रहा रहा है आवास क्लियर नहीं हा रहा मुझे कुछ समझ में नहीं हा रहा तुम क्या हो लिए आपने अभी जो एक्जम्पल दिया था ना वो बॉक्स वाला मास एंबला उसमें आपने बोला था कि सारे पार्टिकल्स का एक्टरेशन वेला सेटी सब इक्वाल है ना मतलब आई सेंटर मा घालिंगे वैसे रॉट के सारे पॉइंट का मौशन की जाता होगा लगा लग होगा अगा से Interior तो यहां पे यहां पर अगी जा रहा है कि पूरे आपट सेंटर ऑब्चेक का मोशन पर आतुर घॉबरा है और किसी को कुई डाउट है अगर आजाता है तो फिर अलब उसका चिंता मत करो वह बाद में आजाएगा देजरी सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब तक जो हमने पड़ा अब तक हमने अनलम प्रिक्शन पड़ा उसमें हम दो मुटस्वा लगा कि किसका मोशन बदा करते थे इंटर ऑप्जेक्ट बढ़ते हैं कि पूरे अब्जेक्ट बढ़ते हैं क्योंकि अब तक हमारा अब्जेक्ट का जो अब्जेक्ट का मोशन सेम होता था अब चेंज हो जाएगा अब करेंगे नेक्स क्लास के लिए कुछ होंबग करना है क्लास में वैसे हमने कुछ डिसकस किया था कि ये करेंगे अब तरिकल का एक साइस तो पार्ट टू दिया था सर्कुलर मोशन का एक साइस तो पार्ट टू अब हाँ सर ठीक है और किसी किसी